नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे यूटूब चैनल स्कूल मैथमेटिक्स में दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरा पिछला वीडियो अच्छे से देख लिया होगा पिछले वीडियो में मैंने exercise 6.1 और 6.2 के questions को डिसकस किया था आज इस वीडियो में हम कुछ नया सीखेंगे जैसा कि आपको स्क्रीन पर सामने दिखाए दे रहा होगा जो आज का हमारा heading है शुरुवात हम करेंगे angle some property of a triangle तो यह property क्या होती है दोस्तो यह मैं आपको बताऊंगा भी तो इस topic को सुरू करने से पहले मैं एक triangle बनाता हूँ आप देखेगा इसमें सामने पेंसिल से एगर हलका लग रहा है दोस्तो तो मैं फिर पैंसिल बना देता हूँ इसमें यह देखी यह साइड हो गया triangle में कितने साइड सोते हैं त्री साइड यहां पे और फिर एक साइड यहां पर चलिए ये हैं vertices दोस्तों 1, 2 और 3 कितने vertices हैं triangle में 3 vertices हैं तो चलिए हम इनको नाम दे देता हैं यहाँ पे A लिख देंगे इधर B लिख देंगे और यहाँ पे C लिख देंगे तो दोस्तों angle sum property होता क्या है कि अगर हम तीनों ही angles को add कर दें मतलब angle A plus angle B plus angle C तो यह कितना आता हमेशा यह 180 डिगरी आएगा आप calculate करके देख लिए ना कोई भी एक triangle बनाओ और D से आप angle A angle B और angle C को आप measure कर लो उसके बाद आप देखोगे कि तीनों ही angles का sum कितना आ जा गए यहां पर 180 डिगरी तो इसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों चलिए हम थोड़ा सा जो हमारा base BC इसको थोड़ा सा में extend कर देते हैं यह हमने इसको क्या किया एक्स्टेंड कर दिया यहां पर कोई point ले लेंगे यहां पर D अब दोस्तों पिछली वीडियो में बताया था आपको external angle के बारे में तो मा लीजे यह angle कितना है एक्स है यहां पर इसको नाम 1 दे दीजे इसको नाम 2 दे दीजे आप और इसको नाम दे दीजे 3 तो आप देखते हैं दोस्तों angle 3 और angle x क्या बनाते हैं linear pair मतलब angle 3 and angle x form linear pair form linear pair इसका उत्रब दोस्तों क्या हो जाएगा कि इन दोनों का सम कितना हो जाएगा 180 डिगरी इसका उत्रब angle 3 प्लस angle x कितना हो जाएगा 180 डिगरी यह हुआ अब दोस्तों एक चीज आपको पता है कि जो यह external angle होता है दोस्तों यह opposite two internal angles के समके equal होता है मतलब angle 3 कितना हो जाएगा यहाँ पे? angle 1 प्लस angle 2 यह चीज हो जाएगा तो यह हम यहाँ पे सॉरी एंगल एक्स यहां होगा यहां एंगल एक्स होजाएगा तो एंगल एक्स यहां पर लिखा उसकी जागा सकते हैं एंगल 162 इसका अंतलब क्या युद युद अहों être है युदpopular धरी प्लस एंगल 1 EU युद यह कितना और हो दोस्तों एंगल a प्लस ऐसे ही अंगल 2 की जगां अगल लिख सकते हैं एंगल b और एंगल 3 की जगां लिख सकते हैं आप एंगल c यह कितना हो जगा दोस्तों 180 degree तो यह काला आता है दोस्तों एंगल sum property of a triangle मतलब क्या होता है कि sum of 3 internal angles internal angles of a triangle is 180 degree तो दोस्तो यहां पर हम statement को लिख देंगे the total measure the total measure of the three angles of the three angles of a triangle of a triangle is 180 degree तो दोस्तो यह आप copy पर अपने नोट करना और इसी का हम यूज करेंगे दोस्तो यही concept है तो चलिए अब हम इसी concept पर पहले एक दो एक्जामपल करते हैं तो देखिए आप दोस्तो यहां पर आपका जो NCRT textbook है दोस्तो इसके एक्जामपल को करेंगे हम तो देखिए आपके सामने दोस्तो आपको दिख रहा होगा यह एक्जामपल 2 क्या काता है इंदा गीवन फिगर 6.18 दोस्तो यह फिगर बना है PQR यह फिगर 6.18 है Find M means measure of angle P angle P को measure करना है दोस्तो तो क्या हो जाएगा तीनों का सम कितना होता है 180 degree तो देखिए दोस्तो कैसे करेंगे हम पहले यह फिगर आप अपनी कॉपी पर जरूर बनाना तो यह है एक्जामपल 2 तो चलिए करते हैं इसे एक्जामपल 2 इसमें दोस्तो एक ट्राइंगल बना है PQR तो इसको हम बना लेंगे पहले क्या है यहाँ पर PQR तो यह हो जागा यहाँ पर P यह हो जागा Q और यह हो जागा यहाँ पर R कितना दिया है दोस्तो यह दिया है 47 डिगरी और यह है यहाँ पर 52 डिगरी हमें एंगल P को निकालना है तो क्या यूज करेंगे यहाँ पर एंगल सम प्रापर्टी तो हम लिखेंगे यहाँ पर angle some property angle some property of a triangle क्या हो जाएगा दोस्तों angle P plus angle Q plus angle R यह कितना जाएगा 180 डिग्री यह हो गया दोस्तों अब आप values को रख दीजिए यहां पे angle P हमारा unknown है तो ऐसे ही रहेगा तो कितना जगा दोस्तों ये तो angle P रहा अब देखिए angle Q कितना दिया है 47 डिग्री और angle R कितना दिया है 52 डिग्री और ये कितना हो जगा यहां पर 180 डिग्री यह हो कितना हाइट्टिग्री इस नाईक्टीघ्री को करेंब दूसरे साइड में ले जाएंगे अंगल कितना हो जाएं यहाँ पर do तो कितना हो जागा 81 जगरी तो मेजरमेंट आफ एंगल पी कितना हो जागा यहां पर 81 जगरी तो यह था दोस्तो एक्जाम्पल नमबर टू अब हम यहां पर exercise 6.3 के questions को यहां पर discuss करेंगे तो यह दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहां पर exercise 6.3 इसका देखिए question number 1 है क्या कहता इसमें करा कि find the value of the unknown x in the following diagram तो यह कुछ आपके सामने diagram बने हुए हैं इसमें हमें unknown x की value को निकालना है दोस्तों तो हम सारे questions में वही यूज़ करेंगे angle some property of a tri angle तो first वाला देखते हैं दोस्तों first का first जो part है उसको देखते हैं क्या दिया है यहां पर देखिए यहां पर question number 1 लिख देते हैं हम इसका है first part इसका आएगा first part इसमें triangle है दोस्तों यहां पर triangle ABC क्या है कि यह है triangle ABC यह सी यह हो जागा यहीगा बी और यह हो जागा C यहां पर दिया है लिए और यहां दिया है 60 degree तो क्या यूज़ करेंगे by angle some property of a triangle इसको लिए तो दोस्तों मैंने यहां पर लिख लिए by angle some property of a triangle में एंगल क्या हो जाएगा एंगल ए प्लस एंगल बी फ्लस एंगल इन्ग लिया है दोस्ति यहां पर एक्स दिया है फ्लस एंगल पी किते डिया में फिर조 सुच्टि सुच्टि डिजरी कि t मेट का लिजी दोस्तों तो एकस प्लससद्ट प्लस जगा 11110 डिगरी एकवस्ट टू जेगा 180 डिगरी एकस कित no जेगरी माइनस110 डिगरी कि-20 this कि value कितनी आ गई यहां पर 70 degree तो यह हो गया दोस्तों आंसर यहां पर अब ऐसे दोस्तों आता है हमारा second part इसका second में क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखिए triangle PQR यहां पर angle Q है 30 degree angle R है X और angle P क्या है यह 90 degree है दोस्तों यह right तो second हो जाएगा दोस्तों यहां पर दोस्तों आप स्केल के help से बनाना figure जिसे आपका figure एक दम exact बनेगा मैं समय बचाने के लिए हास से ही बना रहा हूँ यहां यह क्यों हो जाएगा यहां यह आर हुआ यह X हुआ और यह हो जाएगा यहां पर पी तो यह 90 हुआ दोस्तों यहां पर यह 90 हो जाएगा तो क्या करेंगे by angle some property of a triangle यह statement हम यहां पर लिखेंगे by angle some property of a triangle तो यह हुआ दोस्तों बा triangle some property triangle क्या हो जाएебेı प्लस एंगल q blocks angle यह कुछ्ट कितना हो ज़गा 180 डिग्री अधिक गल्त कि यहां पर 90 डिग्री अंग्ल क्यों एंगल के विभी दिज़े है दोस्तों यहां पे 30 डिग्री दिया गया है यहें जग सकता तो हम क्या करेंगे दोस्तों इसमें 90 प्लस 30 कितना हो जागा 90 प्लस 30 हो जागा 120 डिगरी प्लस X इकोस्ट टू कितना हो जागा 180 डिगरी तो X कितना हो जागा 180 डिगरी 120 डिगरी ये माइनस करने के बाद दोस्तों कितना हो जागा 60 डिगरी तो आन्सर कितना हो जागा यहाँ पर दोस्तो X की वहलू 60 डिगरी तो ये था आपका second part आप आते हैं पर third part में तो यह देखिए दोस्तो थRID part का फीगर यहां पे यहां पे दिया है ट्राइंगल X, Y और Z, जहां पे सक्तलू इंगल X कितना है 30 degree, एंगल Y कितना है 100 percent three degrees और एंगल Z कितना है Z तो यहां पर है की value हमें निकालने हैं दोस्तो चलिए हम करते हैं इसमें हम बनाते हैं दोस्तो ऐसे ही कोशिस करते हैं जैसे फिगर दिया है बुक में वैसे ही बनाएंगे इसको मैं स्केल से जॉइन कर देता हूँ यह देखे मैंने जॉइन कर दिया इसे यहाँ पर नाम दे देते हैं X जैसा किताब में दिया है यह 30 डिग्री हो जाएगा यह है Y कितना दिया है यहाँ पर 110 डिग्री और यह कितना है X यह नाम दे देंगे Z तो यहाँ भी दोस्तों वही करेंगे by angle some property property of a triangle किया हो जाएगा दोस्तों angle X plus angle Y plus angle Z यह कितना जाएगा तीनों कसम 180 डिग्री तो फिर क्या दोस्तों इसमें अब angle x कितना दिया है 30 डिग्री ठीक है एंगल Y कितना दिया है यहां पर 110 डिग्री और एंगल जेट कितना दिया है यहां पे X यह हो जागा 180 डिगरी तो 30 और 100 तेना प्लस करोगे तो कितना हो जागा 140 डिगरी प्लस X यह कितना हो जागा यहां पे 180 डिगरी X equals to कितना हो जागा 180 degree minus 140 degree तो minus करने पर X की value दोस्तों कितनी आगी 40 degree तो यह आपका हो गया दोस्तों answer X कितना आगया है हैं पर 40 degree तो यह था दोस्तों आपका third part अब आते हैं हम next fourth part पर आते हैं fourth part मैं दिखा देता हूं दोस्तों आपको देखे क्या है यहाँ पर यह देखे ट्राइंगल है कोई और कितना है यहाँ पर 50 degree यह है एक्स यहाँ पर है X तो यहाँ दोस्तों देखे वर्टिसेस का कुछ नाम नहीं दिया गया है तो हम अपने हिसाब से नाम दे देंगे ABC PQR कुछ भी दे देंगे यहाँ पर नाम तो चलिए बनाते हैं दोस्तों फिगर और फिर सॉल्व करते हैं इसका फोर्थ पार्ट तो यह ग्रा करेंगे दोस्तों साइड फिर यह ग्रा करेंगे दोस्तों आप भी दोस्तों अपनी कॉपी पर बनाना इसमें और फिर इसको जॉइन कर देंगे हम चलो यह नाम दे देते हैं इसको A इसको नाम दे देते हैं B और इसको नाम दे देते हैं, पर C, अब क्या आओ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर यह देखिए, X, इसको X लिखा गया है, यहाँ भी X लिखा गया है, और यहाँ कितना है, 50 degree, तो यहाँ भी दोस्तों, वही काम करेंगे, क्या करेंगे, by angle sum property of a triangle, लिखेंगे यहाँ पर, तो लिखेंगे याहां पर by angle some property property of a triangle क्या हो जाएगा दोस्तो तीनों का सम वन हैंてटी डिगरी तो angle A plus angle B फिर कितना हो जाएगा एंगल A plus angle B plus angle यूए serाग हो सिह यह कितना हो जगा है औंप total teknolog एंगल भी इंगले कितना वह को आप फिप्टी दिगरी और एंगल शी कितना है यहाँ किप retail पे और 50 डिगरी 2x प्लस यहां पर जागा 50 degree equals to कितना जागा 180 degree अब देखिए यह 2x हो गया और 50 इधर जाएगा तो कितना जागा 180 degree माइनस 50 degree तो 2x कितना आएगा दोस्तो 180 में से 50 जाएगा तो कितना जागा 130 degree अब यहां 2 से 2 है तो क्या हो जाएगा दूसरे साइट जाकर 2 से क्या हो जाएगा डिवाइट तो कितना हो जागा दोस्तो 65 तो आंसर ओ गया दोस्तो यहां पर 65 डिग्री एक्स की वेलू आ गई 65 डिग्री तो यह था दोस्तो आपका fourth part अब हम आते हैं किसमें fifth part में आते हैं दोस्तों यह देखे के ट्राइंगल बना इसमें आपके सामने फिप पार्ट में कि तीनों येंगल कितना दिया है एक्स देगा ये फैसितो तो टीनों का सम कितना आ जह का वानटेधा डगरी तो चलिए करते हैं लोग पार्ट को यहां बना लेंगे क्राइंगल कि यह नाम दे देंगे दोस्तों यहां पे नाम दे देंगे यहां बी नाम दे देंगे यहां पे सी तो यह कितना हो जागा यहां पे एक्स यह कितना हो जागा यहां पे एक्स और यह कितना हो जागा यहां पे एक्स तो यहां भी दोस्तों वही उच्छ करेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी और ट्राइंगल तो लिखेंगे यहां पे बाई एंगल सम प्रॉपर्टी एंगल सम प्रॉपर्टी और ट्राइंगल क्या हो जागा दोस्तों इसमें एंगले प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी यह कितना जगा है है यहां पे 180 degree यह कितना है x यह कितना है x और यह कितना जगा x यह है 180 degree x x x मिलके हो गए दोस्तो 3x यह जगा 180 degree अब दोनों ही sides को दोस्तो 3 से divide कर दो आप यह 3 से 3 कटके 1 आएगा तो यह जगा x और यहां कटके कितना आएगा 60 तो यह जगा 60 degree तो मारा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो अंसर जाएगा यहां पर x equal to 60 degree तो यह था दोस्तो फिप्थ अब हम आते हैं 6 पर दोस्तो शिक्स पार्ट पे तिक्षे क्या है यहां पर 6 part अपको वो दिख रहा होगा सामने यह है दोस्तों यहां पर यह ट्राइंगल बना है तो देखिए यहां पर यह राइट एंगल ट्राइंगल इंडिकेट कर रहा है यह 90 डिग्री है यह एक्स और यह क्या है यहां पर टू एक्स तो तीनों का सम कितना हो जागा 180 डिग्री तो चलिए दोस्तों करते हैं इसमें बनाते ही से ट्राइंगल को तो यह हो गया दोस्तों यहां पर यह साइड हो गया और यहां पर यह साइड हो गया अब दोस्तों पहले इनका नाम दे देते हैं चलिए इस बार P नाम दे देते हैं इसको Q नाम देते हैं इसको R यह तो 90 हो गया और यहां कितना हो जाएगा 2X और यहां कितना हो जाएगा X तो यहाँ भी दोस्तो वही statement लिखेंगे और हर बार लिखेंगे क्या लिखेंगे by angle some property of a triangle यह दोस्तो मैंने लिख लिया by angle some property of a triangle क्या हो जाएगा angle P plus angle Q plus angle R यह कितना हो जाएगा यहाँ पे 180 degree अब angle P कितना है 2X angle Q कितना दिया है X और angle R कितना है 90 degree लिखेंगे कितना हो जाएगा 180 अब दोस्तो कितना हो जाएगा 2X और X का सम हो जाएगा यहाँ पे 3X प्लस 90 कि इस कितना हो जाएगा 180 दिग्री अब यह 90 गरिए साइट में जायगा कितना हो जाएगा फि Drag — 90 डिग्री नहां हो गया biology मनेटी में से 90 जाएगा सब्सक्राइब कितना हो जैगा 90 तो 3 x सी कोस्ट हो जाएगा यहां पर 90 डिगरी अब दोनों ही साइट का हम 3 से दिवाइट कर देंगे टियो 3 3最 कैंजलों के वन आएगा और 3 से 90 कैंजलों के 30 आएगा तो एक्षी push तो जैगा यहां कै अब देखिए दोस्तों यहां पर कॉस्ष्टिस नूमबर 2 क्या काता है हैं सब्सक्र्क ऐस विंग is Channel 1 में दोस्तों के वहहली है ओनरा एक से यहां परники और जान्नों है कौन-कौन एक साइंड वाइंद फालविन्ग डाइंग्रामस लाए है तू है यहां पे और दोस्तों पीछे भी तीन दिया है पूर्स है फिर्फ है सिख्स है तो चलिए आंड डेर नहीं करेंगे और श्रू करते हैं सबसे पहले कुशिय नंबर तू का फ़र्च पार्ट कर transformation नमबर टू का फ़र्च पार्ट है दोस्तों यहां पे पहले और फिर यहां पर ऐसे बनाए यहां पे चले वैल्यूज लिख देते हैं यहाँ पर दोस्तों कितना है आइस और इधर दिया है यहां पर 50 डिग्री और यहां कितना दिया है वाई और यह दिया है यहां पर 120 डिग्री तो दोस्तों यह हो गया तो अब दोस्तों आप देखिए इसको चलो नाम दे देते हैं A दे देते हैं, यहाँ पे B देते हैं नाम और यहाँ पे C और यहाँ पे कुछ पॉइंट करके हैं, D लिग देते हैं यहाँ तो दोस्तो सबसे पहले देखिए Y और 120 डिगरी क्या बनाते हैं? लिनियर फिर तो हाँ, एंगल Y और एंगल 120 डिगरी फॉर्म लिनियर लिनियर पिर दोस्तो इनका सम कितना हो जाएगा? का आपको पता हए Between angle y in प्लस 120 डिग्री कितना हो जगा यहां पर 180 डिग्री इंगल वई की वैलू कितने है जा गी 180 माइनस 120 यह जा खेक शी डिग्री दोस्ते हैं अगर आप आप एंगल का सिंबल ना लगाओ तब भी वाई को स्टू कितना जगा 60 डिगरी इसका उतर वाई की वैलू कितनी आ गई यहाँ पे 60 डिगरी अब हम क्या यूज़ करेंगे तीनों ही एंगल का सम कितना होता है वह ने के डिगरी किस प्रॉपर्टी से बाई एंगल सम प्रॉपर्टी बाई एंगल सम प्रॉपर्टी आफ ट्राई एंगल एंगल सम प्रॉपर्टी आफ ट्राइंगल क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे एंगल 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 बी प्लस एंगल सी कितना हो जागा यहाँ पे 180 डिगरी अब एंगल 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 खेली कितना दिया है 50 और एंगल सी कितना दिया है दोस्तों वाई ये लेक हउस्त sä做 गाव ऐ canyon ऑने टी डिग्री सब्लस्त ór कि और डोस्तों कितना कट्ना अपर 60 डिग्री 60 डिग्री हो जाए पर यह ग्या पर फिर इसके आगे क्या हो जाएगा यह हो जागा यहाँ पर X प्लस 50 प्लस 60 कितना हो जागा 110 110 डिगरी इकोस्ट्टू कितना हो जागा 180 डिगरी तो यहाँ से दोस्तो X कितना हो जागा 180 डिगरी माइनस 110 डिगरी अब दोस्तो 180 में से 110 गया तो कितना हो जागा यहाँ पर 70 डिगरी तो answer कितना हो गया यहां पर दोस्तो 70 degree x कितना हो गया 70 degree अब आते हैं दोस्तो इसमें वैसे दोस्तो इसी पार्ट में हम एक चीज़ और बता दें कि जैसे यह 120 degree external angle हो गया यहां पर external और x और 50 क्या है two opposite internal angle है तो वैसे भी इन दोनों का sum क्या हो जागा 120 के equal हो जाएगा मतलब x plus 50 degree x plus 50 degree हो जाएगा यहां पर 120 degree तो x कितना हो जाएगा 120 degree माइनस 50 degree तो x की value हो जाएगी 70 degree तो दोस्तो आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको इस तरीके से भी अब आते हैं दोस्तो इसके second part पर second क्या काता है यहां पर दोस्तो देखिए आप figure में देखे यह एक triangle है दोस्तो इस triangle का यह side यहां पर extend किया गया है और यह side यहां पर extend किया गया है यह कितना है y यह कितना है 50 degree और यह कितना है x और यह कितना है 80 degree तो दोस्तों मैं पहले इसी में समझा देता हूँ आपको जैसे यह 80 डिग्री है और यह Y दोनों वर्ट कली एपोजिट अंगल से हैं तो क्या हो जाएंगे इक्वल तो Y की वैलू कितनी हो जाएगी यहां पर 80 डिग्री अब यह 80 हो गया यह 50 हो गया यह X हो गया इसका उत्रब तीनों का सम फिल ले लेंगे वह नेक्टी डिग्री तो फिर हमारी X की वैलू आ जाएगी तो चलिए दोस्तों करते हैं पहले फिगर बना लेंगे हम फिर करेंगे यह हो जाएगा दोस्तों और यहां भी ऐसे यहां भी हो गया तो चलिए यहां आपने एरो बना दिया और यहां पर लिखा है वा सॉरी 80 डिग्री यह लिखा है यहां पर यहां पर यहां पर यह हो गया Y यहां हो गया 50 डिग्री और यह हो गया यहां पर X यहां पर नाम दे देंगे A यहां नाम दे देंगे B यहां नाम दे देंगे C तो दोस्तों क्या हो जागा यहां पर देखिए Y and 80 degree are vertically opposite angles vertically opposite दोस्तों एक बात और आपसे करनी है कि आपको जो भी मैं वीडियो बनाता हूं वह आपको कैसा लगता है पसंद आता है नहीं समझ में आता है कि नहीं आप comment box में जरू लिखना दोस्तों जिससे मुझे थोड़ा सा पता चलेगा कि मुझे कहां कहां और improve करना है क्योंकि मेरा जो मिलकुल मिला के जो परपज है वो है आपको फायदा हो आपको समझ में आए आपकी पढ़ाई चलती रहे अच्छे से तो उसके लिए जब तक आप comment नहीं करोगे तब तक हमको पता भी नहीं चलेगा इसलिए आप comment box में जरूर लिखा करो क्या आपको यह वीडियो कैसा लगा या इस वीडियो में अभी क्या कमी है इसमें कहां कहां इंप्रूब किया कि अब दोस्तों यहां पर बाई कि एंगल कि सम प्रॉपर्टी कि अंगल सम प्रॉपर्टी और ट्राइंगल एंगल सम प्रॉपर्टी और ट्राइंगल क्या हो जाएगा दोस्तों एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी कितना हो जागा यहां पर 180 डिग्री अब एंगल ए कितना है यहां पर य के इक्वल है बी किसके इक्वल है 50 डिग्री के इक्वल है और सी किसके इक्वल है एक दिगे यह हो गया दोस्तों यहां पर तो अब एलो रखते हैं वाई की वैलु कितनी है यहाँ पर 80 degree निकाला है प्लस यह कितना हो जागे यहाँ पर 180 degree 80 प्लस 50 कितनी हो जागे 130 डिग्री ट्मर्टD USA हो जाएगा यहाँ पर 180 डिग्री एक्स की वैलू कितनी हो जाएगी 180 डिग्री माइनस 130 डिग्री या एक्स कितना हो जाएगा यहाँ पर 50 डिग्री तो यह हो गया दोस्तों आपका आंसर एक्स कितना गया 50 डिग्री और वाई कितना गया यहां पर 80 degree तो यह था दोस्तों आपका question number 2 का second part अब आते हम third part पर तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसका third part यह आपके सामने triangle बना है और यह जो base है इसको यहां पर extend किया गया है तो यह क्या हो गया external angle हो गया है यह y हो गया 60 degree हो गया और यह 50 degree तो दोस्तों चलिए हम करते हैं इसमें x को निकालना है और y को निकालना है तो y को हम निकाल लेंगे angle some property of triangle से और यह दोनों linear pair हो गया तो 180 में से minus कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा x आ जाएगा तो चलिए देखते हैं यह मैंने फिगर दोस्तों पहले से बना लिए यहां पे तो देखते हैं नाम देडिते हैं इसको नाम दे दीजे ए इसको नाम दे दीजे यहां पे B और इसको नाम दे दी यहां पेabilir si तो क्या जाए अनपे इंगल सम प्रॉपर्टी और ट्राइंगल या लिखिए बाई एंगल सम प्रापरटी और एंगल सम प्रापर्टी और ट्राइंगल क्या हो जागा दोस्तों इसमें एंगल A प्लस एंगल B प्लस एंगल C ये कितना हो जागा 180 डिग्री तो एंगल A कितना दिया है हाँ पे 50 डिग्री एंगल B कितना दिया है दोस्तों यहाँ पे Y दिया है Y प्लस एंगल C कितना दिया 60 डिगरी यह हो जगा 180 डिगरी अब दोस्तों इसमें करते हैं तो y प्लस 50 और 60 का सम कितना हो जगा 110 डिगरी यह हो जगा 180 डिगरी तो y कितना हो जगा यहाँ पर 180 डिगरी माइनस 110 डिगरी यह कितना हो जगा 70 डिगरी तो y की value दोस्तों आ गई 70 डिगरी अब देखिए दोस्तों यहाँ पर X और Y क्या है यह? Linear pair है यह का सकते हो आप की X क्या है? बाग opposite to internal angle के समके equal हो जाएगा तो ऐसे भी लिख सकते हो यह चलो Linear pair से ही हम करते है X and Y form linear pair form linear linear pair इसका उतरब X और Y का सम कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर 180 degree और Y कितना है? 70 degree तो X plus 70 degree कितना हो जाएगा यहाँ पर 180 degree तो X कितना हो जाएगा? 180 degree minus 70 degree तो X कितना हो जाएगा? 110 degree तो यहाँ गया दोस्तों तुमारा answer हो जाएगा यहाँ पर X कितना हो जगा यहाँ पे 110 डिगरी और Y कितना हो जगा यहाँ पे 70 डिगरी तो यह था दोस्तो आपका 3rd part अब आते हैं 4th part पे इसमें तो यह है दोस्तो आपका 4th part आप देखें यहाँ पे ट्राइंगल बना है यहां पर यह वाई है यह X है यह 60 डिग्री है यह 30 डिग्री तो दोस्तों आपको देखने में लग गया होगा X और 60 क्या है वर्ट करिए पोजिट तो X भी कितना जगा 60 डिग्री फिर 30, 60 और Y क्या करेंगे एंगल सम प्रापर्टी लगा देंगे तो हमारा Y भी आ जाएगा तो चलिए दोस्तों करते हैं पहले हम इसका फिगर बना लेंगे यह आपका फोर्थ पार्ट यह हो जागा यहाँ पर Y यह हो जागा यहाँ पर X और यह हो जागा यहाँ पर 30 डिग्री और यह हो जागा यहाँ पर 60 डिग्री तो क्या करेंगे इसमें दोस्तों एक्स और सिक्स्टी क्या है यहां पर वर्ट कली पूजिट एंगल से तो आप लिखेंगे वैसे यहां नाम दे देते हैं दोस्तों वर्टिसेस ए पी और यहां नाम दे देते हैं आपर सी तो हम लिखेंगे यहां पर x and 60 degree are कैसे इंगल्स हैं? वर्टकली अपोजिट और वर्टकली वर्टकली अपोजिट अंगल्स यह दोनों क्या होगे? वर्टकली अपोजिट अंगल्स होगे तो x equals to कितना हो जागा है? यहां पर 60 degree अब क्या करेंगे दोस्तो इस ट्राइंगल ABC में by angle sum property तो क्या हो जागा यहां पर? by angle sum property angle sum property of a triangle क्या हो जागा दोस्तो इसमें? angle a plus angle b plus angle c यह कितना हो जागा? 180 degree तो आप values को रख दीजिए दोस्तो इसमें angle a कितना हो जागा? y angle b हो जागा 30 degree और angle c कितना हो जागा? दोस्तो इहां पर x है भी x लिखेंगे यह कितना हो जागा? 180 degree तो अब दोस्तो इहां पर x की value हम रख देंगे तो कितना हो जागा? y plus 30 plus x कितना है? 60 degree यह कितना हो जागा? 180 degree तो कितना हो जागा? y plus 90 degree equals to 180 degree तो y कितना हो जागा? 180 degree minus 90 degree और यह कितना हो जागा है पर 90 degree तो y की value हो गई 90 degree तो हमारा answer क्या आगया? दोस्तो answer x कितना आगया है? 60 degree और y कितना आगया? दोस्तों यहाँ पर 90 degree यह हो गया x की value 60 degree और y की value 90 degree तो यह था दोस्तों आपका fourth part अब आते हैं fifth part पर तो यह है दोस्तों आपके सामने fifth part यह triangle बना है fifth वाले में यह triangle है यहाँ यह y है यह x है यह x और यह कितना 90 degree तो यहाँ भी वही करेंगे दोस्तों यह वर्ट के लिए पोजिट से 90 हो जाएगा और 90 प्लस एक्स प्लस एक्स कितना हो जागा वह नटी डिगरी इससे हमारा x भी निकला आगा तो चलिए दोस्तों करते हैं पहले हम क्या करेंगे आप फिगर बना लेंगे कि यह आपका हो गया दोस्तों सेकेंड का फिप्त पार्ट यह दोस्तों बना लेंगे फिर यहाँ पर ऐसे ड्रॉ कर लेंगे फिर दोस्तों इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे हम तो क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर देखी यह कितना होगा यहाँ पर 90 डिगरी है यहाँ पे y है यहाँ पे x है और यहाँ पे कितना है यहाँ पे x है और यहाँ पे चलिए नाम भी दे दें a हो जाएगा यहाँ पे b हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा यहाँ पे c हो जाएगा तो दोस्तों क्या करेंगे पहले y and 90 degree r एसे एंगल से वर्ट कली अपोजिट आर वर्ट कली अपोजिट एंगल तो क्या हो जाएगा दोस्तों वाई कोस्टो कितना जाएगा 90 डिग्री अब हम क्या करेंगे यह जो ट्राइंगल ABC है यहां पर क्या लगाएंगे एंगल सम् प्रापर्टे त्थे लिकेंगे यहाँपे बाई एंगल सम् प्राइंगल क्या हो जाएगा दोस्तों यहां पर एंगल एंगल अ प्लस एंगल C कितना हो जगा 180 degree अब दोस्तों यहां पर एंगल है कितना है यहां पर Y है एंगल V कितना है X है और C कितना है यहां पर X है यह कितना हो जगा यहां पर 180 degree अब values रख दीजिए आप Y कितना है यहां पर 90 degree X और X मिल के हो जगा 2X और यह हो जागा यहाँ पर 180 डिग्री अब दोस्तों यह 90 कहां जागा इधर जाएगा तो 2x कितना हो जागा यहाँ पर 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री तो 180 में से 90 को माइनस करने पर 90 डिग्री आएगा दोस्तों तो 2x equals 2 हो जाएगा यहाँ पर 90 डिग्री अब दोनों ही साइट्स को 2 से डिवाइट कर देंगे यहाँ भी 2 से यहाँ भी 2 से 2 कट जाएगा 2 से कट के यहाँ के आएगा 45 डिग्री तो दोस्तों x की value कितनी आगए यहाँ पर 45 डिग्री तो हमारा answer हो गया दोस्तों x equals to 45 डिग अब आते हैं दूस्तों six पार्ट पे लास से थिठ्टे उस्तों आपकी एक्सराइब का तो देखते यहंपे six पार्ट सब्सक्राइब ने कि यहाँ दोस्तों इहाँ पर यह बना हुआ एक ऐगल बना है यह इंगल वाई है यह इंगल we can do X ऐggर यह एक से तो देखते हैं ये A हो जाएगा ये B हो जाएगा और ये C ये Y है दोस्तों और ये X है यहां पर ये दोनों तो क्या हो जाएगा यहां पर एक्स हो जाएगा ऐसे ही दोस्तों अगर ये X है तो यहां भी X हो जाएगा और ये देखे दोनों equal है y के जगा तो ये भी कितना हो जगा x तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो angle a कितना हो जगा x और angle b कितना हो जगा यहाँ पर x और angle c कितना हो जगा y y किसके equal है x के अब क्या हम करेंगे by angle sum property तो by angle sum property property of a triangle क्या हो जाएगा दोस्तों angle a plus angle b plus angle c यह कितना हो जगा यहाँ पर 180 डिग्री तो angle a कितना है x angle b कितना है x angle c कितना है x यह जगा 180 डिग्री दोस्तों अब तीनों कसम कितना हो जगा यहाँ पर 3x 3x यह कोस्ट हो जगा 180 डिग्री तो 3 से divide कर दो 3 से 3 cancel होगा 3 से cancel होके 60 आएगा तो x की value आगे यहाँ पर 60 डिग्री साथ ही साथ दोस्तों यह y और x equal है y कोस्ट डिग्री तो y भी कितना होगा x के equal हो जगा 60 डिग्री तो हमारा answer क्या हो जगा दोस्तों x कितना हो जगा यहाँ पर 60 डिग्री और y कितना हो जगा यहाँ पर 60 डिग्री तो यह था दोस्तों of two sides of a triangle मतलब कोई triangle है तो उसके दो sides का जो sum है sum of the lens of two sides of a triangle वो क्या होता है किसके equal होता है यह चीज हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर तो दोस्तों सामने आप देख रहा हो एक triangle बना है triangle ABC जिसमें इसके जो sides से उनका length दिया है जैसा कि मैंने ले रखा है ऐसे ही तो AB इसमें दिया है 6 cm BC है इसमें 5 cm और AC कितना है यहाँ पर 4 cm तो चलिए दोस्तों इसमें से जैसे 3 sides हैं आपके उसमें से हम दो-दो को लेकर add करते हैं जैसे एक AB है एक BC है और दोस्तों AC को हम CA भी लिख सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम AB और BC को add करते हैं AB प्लस BC तो AB कितना है 6 और BC कितना यहाँ पर 5 6 और 5 को add करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आएगा 11 अब दोस्तों आपको पता है यहाँ पर जो 11 है यह क्या है 11 यह 4 से बड़ा है मतलब जैसे हमने 6 और 5 को add किया तो 11 आया 11 क्या है 4 से बड़ा है इसका उतरब दोस्तों AB और BC का समझो क्या है दोस्तों यह AC के सम से क्या है greater है मतलब इन दोनों sides का सम क्या है तीसरे से greater है आप चलिए दोस्तों हम लोग BC और AC को add करके देखते हैं हापे BC प्लस AC यह कितना हो जाएगा दोस्तों 5 प्लस 4 और यह आजाएगा यहाँ पे 9 यह इन दोनों का समझो 9 आया यह दोस्तों 6 से बड़ा है मतलब 9 क्या है greater than 6 तो क्या हो जाएगा दोस्तों BC प्लस AC यह greater than हो जाएगा यहाँ पे AB किसे बड़ा गया है यहाँ पे AB I see दोस्तों अब next जो हमारा बसता है AB और AC बसता है तो AB और AC को प्लस कीजिए AB प्लस AC तो यह कितना हो जाएगा 6 प्लस 4 यह आजाएगा है है यहाँ पे अब पता है दोस्तों इन दोनों का सम जो 10 आया ये किस से बढ़ा है 5 से बढ़ा है मतलब 10 क्या है 5 से बढ़ा है इसका मतलब AB और AC का जो सम है ये किस से बढ़ा है 5 5 किसके इक्वल है BC के तो आपने दोस्तों क्या देखा यहां पे कि AB और BC का सम किस से बढ़ा है बड़ा है और AB और AC का सम किसे बड़ा है BC से बड़ा है तो आपने क्या conclusion निकाला आपने यही conclusion निकाला कि जो ट्राइंगल होता है इसमें कोई भी दो sides को add कर दो तो तीसरी side से हमेशा क्या आएगा greater आएगा यह हमारा conclusion निकला तो दोस्तों हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसी बात को क्या लिखेंगे इसमें दस्ताम आप दा लेंट्स क्या लिखेंगे दोस्तों यहाँ पे दस्ताम कि आप कि दा लेंट्स कि और एनी टू साइट्स अपर ट्रैंगल इस ग्रेटर दैन इस ग्रेटर दैन दप्रड़ थर्ड साइटम्टलब किसी भी ट्राइंगल के Any two sides को हुम एड़ कर दे Some of the lengths of any two sides of extra triangle is greater than the third side वो हमेजा तीसरे side से greater होगा जैसे इस triangle में इन दोनों sides को एड़ करेंगे तो इससे बढ़ाएगा इन दोनों को एड़ करेंगे तो इससे greater आएगा यह ध्यान रख लिए